यह कौन शेरियार चौधरी कोई तस्वीर नहीं है कि अपने इंस्टाग्राम पर आप देखते हैं कि अब यह जो वीना मलिक जी है यह जो उनकी महबबत है यह इस महबबत से पड़ा उठाती है दिखाती है कि कौन है शेरियार चौधरी यह तो आने वाला वक्ती बताएगा अजरीन मेरी बहुत जादा बहुत प्यारी विशन हैं वीना जी के साथ बहुत अच्छी इंसान है और एक अच्छी और जो है एक अच्छा साथी डिजर्फ करती है, एक अच्छा लाइफ पार्टनर डिजर्फ करती है, I hope कि शेरिया चौदरी जो भी है इनकी जिंदगी में आएं, इनकी जिंदगी को चार चांद लगा दें, एक अच्छा पीछे जो एक सपोर्ट है, वो उनको मिलनी चाहिए और उनको घुमने, फिरने, खाने, पीने, एक हर्ट इंजॉयमेंट के लिए एक लाइफ पार्टनर जो है और मुझे लगता है, अगर उनको कोई राइफ परसन मिल गया है, तो उनके लिए बहुत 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 हो, क्योंके हम चौजरी जी को नहीं जानते के कौन हैं, कहां से हैं, तबहुत इंट्रिस्टिंग सी नियूज है, वोच्छा आइफ लाइफ तो हर जगा हो रही है, अगर मुझे लगा के मेरी एक बहुत अच्छी हमारी शोबिस परसनालिटी, वेरी तलेंट, वेरी चामेंग और बहुत जादा स्मार्ट, होशियार, और मुझे तो बहुत पसंद हैंगा हर किसम का काम, उनकी मिमिकरी के हिसाब से तो पुरी दुनिया में जाने जी पहचानी जाती है, वीना मलिक जी किसी तारुप के महताज नहीं है, शीज़ पाइन अक्टरस, सुपर लइडी, वेरी क्लासी, अज़ी आपको अपहुआ हूँ, सोशल मीजिया, सोशल मीजिया पे हमेशा से ख़बरों की नजर बनने की। जो है न सलाहियत वह बैस्ट है और रही भी है और हमेशा से खबर इनकी जो है वह बहुत ज़्यादा वाइरल होती है किसी भी किसम की कोई बात हो क्योंकि सोशनल मेडिया की क्वीन है एक चल रहा है कि वीना मलिक जी और शेहरियार चौधरी जो है इनके आपस में एक दूसरे को यह publicly publicly comments कर रहे हैं दूसरे को और comment के जवाब भी हो रहे हैं दिल बना रहे हैं महबत भरी चीज़े हो रही है और वीना जी भी प्रपलाय करती है और शेयर जी जो है रपलाय करते हैं तो यह on screen मीडिया में social मीडिया में जवाब, तियार, мहबब, कुछ ऐसे गाने, कुछ जैसे सूरत romantic songs जो है वो एक दूसरे को share किये जा रहे एक दूसरे को tag किये जा रहे खबरे भी इनकी चलना शुरू हो गई है ये है कौन? शेरियार चौधरी कोई तस्वीर नहीं है इनकी अपने इंस्टाग्राम पर आप देखते हैं कि अब ये जो वीना मलिक जी है ये जो इनकी महबबत है ये इस महबबत से परदा उठाती है दिखाती है कि कौन है शेरियार चौधरी ये तो आने वाला वक्ती बताएगा नाजरीन मेरी बहुत ज़्यादा बहुत प्यारी wishes हैं वीना जी के साथ बहुत अच्छी इनसान है और एक अच्छी ओरत जो है एक अच्छा साथी डिजर्फ करती है एक अच्छा लाइफ पार्टनर डिजर्फ करती है आई होब कि शेरियार चौधरी जो भी है इनकी जिन्दगी में आएं इनकी जिन्दगी को चार चांद लगा दें, एक औरत के पीछे जो एक support है वो उनको मिलनी चाहिए और उनको घुमने, फिरने, खाने, पीने, एक हड़ इंजॉयमेंट के लिए एक life partner जो है वो चाहिए और मुझे लगता है अगर उनको कोई right person मिल गया है तो उनके लिए बहुत इच्छा सरमाया है और और यह मैं आपको बता दूँ के इनका पिछला जो भी कोई अगर इनका disaster या कोई इनकी तकलीफ या इनकी जिन्दगी से कोई pain या दर्द गुजरा है तो आप इनके लिए जो है एक अच्छा कदम उठाइएगा ताके वो अपने जितने घम ह हैं तकलीफ हैं दूर हो जाए इनके और उन सब चीजों को भूल जाएं और भूल के आपके साथ एक खुबसूरत नई जिन्दगी का जो सफर है वो शुरू करें और उसमें एक अच्छे शोहर और अच्छे पार्टनर का साथ बहुत important होता है और याद रखिएगा कभी भी जो सोशल मीडिया वाले हैं जो ब्लॉगर्स हैं जो कॉमेंट सेक्शन वाले लोग हैं जो सस्ती शोहरत के लिए किसी भी बड़ी परसनालिटी का नाम या सहारा यूज़ करके तो अपने अकाउंटों को चमकाते हैं अपने यूट्यूब के गंदे थंपरिंट बनाके और थंडेल बनाके लोगों को जो है ना उखाड़े होते हैं उनकी जिन्दगीयों को पाश पाश कर रहे होते हैं आप ने अपनी इन हरकात से दूर रहना है वाना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा क्यों कोई यह जो मेरा प्लाटफॉर्म है यह मेरा है यहां पे मेरा मुझ खराबी की तरीके से पेश आना है दौाओं में पेश आना है गंदी खपरे नहीं और पिछली कोई बात नहीं और अगली भी कोई फजूल की बात नहीं करनी है तो दौाओं में लोगों को याद करें लोगों को खुशी में शरीक होना है तो इस तरीके से शरीक होना सेलिब अच्छा मैंने अब आपको अपने प्रोग्राम के जो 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 आपको बात बता रही हूं तो ये बिल्कुल फैक्ट बात इतने गंदे किसम के गलूज होते हैं चीज़े होती है आपको सेलून वाले ये कहते हैं के कुछ भी नहीं होता आप लगवाएं लैशीस लगवाएं के चले जाएं ये सब कुछ होजएगा नई भई कुछ भी नहीं होता एक तक पक्री सी आंखे हो जाती है और आपकूर दो निखालने के लिए अब और से बढ़ांदे बहूसे से एक महीने के लिए गई थी अमेरिका और बार आपने देखा भी होगो के लंडन के बड़े चक्क्र लगा रही होती ही लोगों को लगता है मैं क्यूंके सिंगिंग शुरू करती है तो बीच में एक आती होते हैं दो ही कोई होते हैं मगे मैं अपना स्किन केर का ब्रांड जो है अगर मैं आपको बता हूँ यह फार्मूले को इतने वो नहीं होते हैं कि जिसको हम कहें कि भाई यह कानिया यह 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 चीज़े हम भी बना सकते हैं यह मुझे पता इस तरह से चला कि जब मैंने रिसर्च की मैं गई वहां के डर्मटोलेजिस्ट वहां के इसकिन डॉक् आपके जो मैनुफेक्ट्रिंग कंपनीज वगेरा हैं उनकी मैनुफेक्ट्रिंग कंपनीज वालों से मेरी कुछ 6-6-8-8 कंपनी से मेरी मुलाकात हैं उन्हें मुझे अपने जो फार्मूलेज शेयर किये चीज़े बताइए जो वाइटनिंग प्रोड़क्स होते हैं इस र मुझे का ख्याल इसलिए करना पड़ता है और किस तरही किसे करना पड़ता है देखें आप तीन दिन दात नी मांजेंगे चार दिन दात नी मांजेंगे क्या होगा दात नी मांजेंगे क्या होगा उची अवाज में बोलो पीले हो जाएंगे ना तो फिर बद्बू भी तो हमने अपनी स्किन को भी मॉस्ट्र, ख्याल, सब कुछ करना है अच्छे प्रोडॉक्स लगा के तो मैं पाकिसान के लिए बहुत इच्छा तोफ़ा लाने लगी हूँ और मैं आपको भी बता रही हूँ, बहुत जल्दी लाँच करूँगे, मैं अपने कॉलर्स को फ्री में यहाँ पर गिफ्ट करूँगी, वो क्रीम, फेस वॉच्छ, वो संब्लॉक्स, वो सारी चीज़े जो मेरे स्किन केर के आ रही है, ताकि आप यूज करें कि भई यह जो मेहंगे फामूलाज हैं, वो मैं कितने सस्ती कॉलिटी में अच्छी तरीके से आपको बना के दूँगी, जो आप लगाएंगे और आपके स्किन बड़ी सॉफ्ट और अच्छी रहेगी, उसमें कोई साइड इफेक्ट नहीं होंगे, तो द्वा कीज़ेगा, आप सब के लि आप लुटतेए, याप मरें विफुड ओ